बाधाएं आती हैं तो आएं, या घिरें प्रलय की घोर घटाएं, पैरों के नीचे अंगारे, सिर पर बरसें यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। स्वागत है आप सभी का MPPSC utkarsh के इस YouTube platform पर और मेरा नाम है विक्रमादित्य और मेरे साथ आप सभी लोग मिलकर के एक ऐसी शख्सियत की चर्चा करेंगे जो शख्सियत वैसे तो किसी परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन अपने जीवन के व्यस्ततम समय में से थोड़ा समय निकालकर इस शख्सियत को और भी बारीकी से जान लिया जाए तो यह सही मायने में सच्ची श्रद्धांजलि होगी। जी हाँ साथियों, मैं बात कर रहा हूँ श्री atal bihari vajpayee की। वे atal bihari vajpayee जो न केवल भारत रत्न हैं बल्कि उन्हें कवियों की दुनिया में सितारे के समान और राजनीति की दुनिया में ध्रुव तारे के समान माना जाता है। वे atal bihari vajpayee जिनके नाम पर आज हम मना रहे हैं सुशासन दिवस। तो आज के इस वीडियो में न केवल हम atal bihari vajpayee पर चर्चा करेंगे बल्कि सुशासन पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि कौन थे atal bihari vajpayee जिनके नाम पर आज हम सुशासन दिवस मना रहे हैं। श्री atal bihari vajpayee का जन्म आज ही के दिन यानी कि 25 दिसंबर 1924 को हुआ था। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में एक स्थान है जिसका नाम है सिंधे की छावनी। उस स्थान पर atal bihari vajpayee का जन्म हुआ तथा प्रारंभिक शिक्षा भी उन्होंने ग्वालियर शहर से ही अर्जित की। ग्वालियर में एक कॉलेज है जिसे आज वर्तमान में हम जानते हैं महारानी लक्ष्मीबाई कॉलेज के नाम से। वह महारानी लक्ष्मीबाई कॉलेज इसी किसी जमाने में विक्टोरिया कॉलेज के नाम से भी जाना जाता था। उस कॉलेज में बीए करने के बाद atal bihari vajpayee कानपुर पहुंचे और वहां पर उन्होंने एमए की डिग्री वहां से प्राप्त की। atal bihari vajpayee अपने विद्यार्थी जीवन से ही जुड़ चुके थे आरएसएस के साथ, यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ। आरएसएस की विचारधारा का प्रभाव atal bihari vajpayee के जीवन पर सही मायने में दिखाई पड़ता है। वे न केवल पूर्ण रूपेण हिंदू थे बल्कि सही मायने में एक ऐसे हिंदू बनकर के उभरे जिन्होंने हिंदुत्व को लोगों को सिखाया भी। सहिष्णुता उनके स्वभाव में थी। अपने धर्म का पालन करने के साथ साथ अन्य धर्मों का सम्मान कैसे किया जाता है, इसकी सही शिक्षा हमें atal bihari vajpayee के जीवन से प्राप्त होती है। राजनीति में उनकी शुरुआत एक बहुत ही बड़े आंदोलन के साथ शुरू हुई। कहा यह जाता है कि जब 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तब उन्होंने जेल यात्रा भी की। यद्यपि कई विरोधी ये कहते हैं कि यह जेल यात्रा atal bihari vajpayee की ओर से नहीं थी, लेकिन कई सारे सबूतों के आधार पर यह सुनिश्चित हो पाया कि atal bihari vajpayee ने भी 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भी उन्होंने जेल की यात्रा की थी।
देश की आज़ादी के बाद atal bihari vajpayee ने प्रयास किया कि वे लोकसभा पहले ही चुनाव में पहुंचे, लेकिन पहले चुनाव में वे सफल न हो सके। बाद में उत्तर प्रदेश के बलरामपुर सीट से वे लोकसभा में चुन करके पहुंचे और उस समय पर उनकी वाक्पटुता और प्रभावशीलता से नेहरू जी इतने प्रभावी हुए कि उन्होंने एक विदेशी मेहमान से जब atal bihari vajpayee का परिचय कराया तो कहा यह जाता है कि नेहरू जी ने उस विदेशी मेहमान से कहा कि यह युवा आगे चल के देश का प्रधानमंत्री बन सकता है। और आप देखिए कि श्री atal bihari vajpayee ने अपने व्यवहार, अपने सत्कर्मों के बल पर न केवल प्रधानमंत्री के पद को सुशोभित किया, बल्कि यह भी कहा जाता है कि संसद में उनका 10 बार पहुंचना, लोकसभा में 10 बार पहुंचना और राज्यसभा में 2 बार पहुंचना, ये केवल पहुंचना नहीं है, बल्कि लोकसभा और राज्यसभा को atal bihari vajpayee के कर कमलों ने, उनके पैरों ने, उनके वक्तव्यों ने उस संसद को पवित्र भी किया। श्री atal bihari vajpayee प्रधानमंत्री के पद पर पहली बार काबिज हुए 1996 में, लेकिन राजनीतिक गतिरोध के सामने अटल की कश्ती कहाँ ठहर सकती थी। शुरुआत में कई सारे राजनीतिज्ञों ने मिलकर के atal bihari vajpayee की सरकार को महज 13 दिन टिकने दिया। उसके बाद atal bihari vajpayee की सरकार दूसरी बार टिक पाई मात्र 13 माह। लेकिन देश ने देखा कि अटल किस प्रकार अटल बने हुए हैं। इसके बाद atal bihari vajpayee देश के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हुए जो गैर कांग्रेसी होने के बावजूद भी 5 वर्ष तक लगातार सत्ता में बने रहे। हाँ, वर्ष 1999 से लेकर 2004 तक पहले ऐसे व्यक्ति हुए जिन्होंने कांग्रेस के बिना समर्थन के 5 साल न केवल सरकार को चलाया, बल्कि इन 5 सालों में ऐसी कई उपलब्धियां प्राप्त की जो आज भी हमारे लिए अनुकरणीय बनी हुई हैं। और आप सभी जानते हैं, चाहे आप बात करें परमाणु बम के परीक्षण का जो पोखरण में हुआ था, या आप बात करें पाकिस्तान के साथ संबंधों को सुधारने का एक बेहतर प्रयास करना, वे जानते थे और उनका कहना भी था कि हम अपने दोस्त बदल सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं। उन्होंने पड़ोसियों के साथ में अच्छे संबंध बनाने के लिए लाहौर के लिए न केवल बस सुविधा शुरू की, अपितु स्वयं भी लाहौर बस के माध्यम से यात्रा करते हुए पाकिस्तान के पास पहुंचे। हालांकि पाकिस्तान का जो स्वभाव आज देखा जा रहा है वह स्वभाव चिरकाल से बना हुआ है। पाकिस्तान एक ओर तो भारत के साथ में दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा था, वहीं दूसरी ओर कारगिल में अधिकार जमाने का प्रयास भी कर रहा था। और एक कहानी और रोचक कही जाती है कि कारगिल वॉर को तो जैसे तैसे भारत ने जीत ही लिया, क्योंकि उस ज़माने में अगर आप देखें तो पाकिस्तान जो भारत के ऊपर हमला कर रहा था वह पीठ के पीछे हमला कर रहा था। तो भारत ने न केवल पाकिस्तान को युद्ध में हराया, बल्कि उस समय पाकिस्तान की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ा करके यह भी बता दिया कि जो सहिष्णुता और जो मित्रता की कसौटी भारत में है वह शायद दुनिया के किसी और देश में नहीं। उसी पाकिस्तान में जब प्रधानमंत्री जी पत्रकारों के साथ में जब संबोधित हो रहे थे तो उस समय पर एक पाकिस्तानी महिला पत्रकार ने कहा, बड़ा ही रोचक प्रसंग है, उस पाकिस्तानी महिला पत्रकार ने कहा कि अटल जी आप मुझसे शादी कर लीजिए, मुझसे विवाह कर लीजिए, लेकिन मुझे मुंह दिखाई में कश्मीर चाहिए। अटल जी भी हाजिर जवाबी थे। अटल जी ने कहा कि ठीक है, मैं मुंह दिखाई में तो मैं कश्मीर दे दूंगा, लेकिन जब मैं तुमसे विवाह करूंगा तो मुझे दहेज में पूरा पाकिस्तान चाहिए। तो अपनी इस हाजिर जवाबी के दम पर पाकिस्तान में ही बैठकर पाकिस्तान को सबक सिखाना कोई अटल से ही सीख सकता है। 2004-5 के आसपास से अटल जी का स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब रहने लगा और कुछ ही समय के बाद अटल जी ने राजनीति से संन्यास ले लिया। और उसके बाद उनके सभी कृत्यों को देखते हुए, राजनीति में उनकी बेदाग छवि को देखते हुए वर्ष 2015 में श्री atal bihari vajpayee को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। हालांकि श्री atal bihari vajpayee की उपलब्धियां केवल और केवल राजनीतिक नहीं हैं, कवियों के रूप में भी उनकी जो छवि है वो न केवल भारत में बल्कि विदेशों में भी काफ़ी विख्यात है। atal bihari vajpayee पहली ऐसी शख्सियत थे जिन्होंने यूएन में भाषण हिंदी भाषा में दिया था। माँ हिंदी को गौरवान्वित करने वाले श्री atal bihari vajpayee का काव्यखंड मेरी 51 कविताओं के नाम से प्रसिद्ध है। तो केवल एक राजनीतिक के रूप में नहीं, न केवल एक कवि के रूप में, अपितु एक पत्रकार के रूप में भी श्री atal bihari vajpayee ने कृत्य किए हैं। जैसे अगर आप देखें तो उनके पत्र, वैसे तो कई सारे पत्र हैं, लेकिन एक पत्र काफ़ी प्रसिद्ध था जिसे पांचजन्य के नाम से जाना जाता था। स्वदेश के भी प्रधान संपादक रहे। तो बहुमुखी प्रतिभा के धनी आप इनको कह सकते हैं। श्री atal bihari vajpayee की सारी उपलब्धियों को देखते हुए ही यह सुनिश्चित किया गया वर्ष 2014 में कि atal bihari vajpayee ही एक ऐसी शख्सियत हो सकते हैं जिनके जन्मदिवस को सुशासन दिवस के रूप में मनाया जा सके। अब मैं बात करूंगा सुशासन दिवस की कि क्या होता है शासन, क्या होता है सुशासन, और सुशासन दिवस मनाने से हमें धरातल पर क्या लाभ दिखाई दे सकते हैं। सबसे पहले आप सभी विद्यार्थी जानते ही होंगे कि शासन से आशय एक ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें न केवल निर्णय लेने की प्रक्रिया शामिल है, अपितु निर्णय को धरातल पर लागू भी किया जाता है।
और जो शासन व्यवस्था को धरातल पर लागू करते हैं उन्हीं लोगों को प्रशासक कहा जाता है। क्योंकि शासन की अवधारणा भी जितनी पुरानी है उतनी ही पुरानी अवधारणा है सुशासन की, यानी कि Good Governance की। बात अगर आप करेंगे कौटिल्य की, तो कौटिल्य ने भी कहा है प्रजा सुखे सुखम राज्यम प्रजानाम चा हिते हितम, अर्थात प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है और प्रजा के हित में ही राजा का हित है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से लेकर महाकवि तुलसीदास जी के द्वारा रचित श्री रामचरितमानस के उत्तरकांड में जहाँ राम राज्य की कल्पना मिलती है, जहाँ राम राज्य का वह चित्रण मिलता है, वह भी सुशासन का ही एक अंग है। इसके अलावा गांधी जी का स्वराज हो या ऐसी तमाम किताबें हैं जहाँ पर आपको सुशासन की अवधारणा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से देखने को मिल जाती है। विश्व पटल पर सुशासन की अवधारणा पहली बार 1990 के बाद शुरू हुई। तब विश्व बैंक ने सुशासन को न केवल परिभाषित किया बल्कि सुशासन के कुछ आधारभूत स्तंभ भी बताए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि सुशासन की परिभाषाएं कई सारी बन सकती हैं। सुशासन की प्रथम परिभाषा में आप ये भी कह सकते हैं कि एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें पारदर्शिता हो, यानी ट्रांसपेरेंसी हो। सुशासन की परिभाषा में आप कह सकते हैं कि एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें ट्रांसपेरेंसी हो, आम जनता की सहभागिता हो, उसे भी सुशासन कहा जाए। इसके अतिरिक्त आप ये भी कह सकते हैं कि एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें नागरिकों का संपूर्ण विकास हो सके, उसे भी सुशासन कहा जाए। यहाँ संपूर्ण विकास से आशय है सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक सभी प्रकार के अगर पूर्ण विकास किसी शासन व्यवस्था में संभव हो सकते हैं तो उसे ही सही मायने में सुशासन कहा जा सकता है। क्योंकि वर्ल्ड बैंक ने यानी विश्व बैंक ने सुशासन के जो स्तंभ बताए हैं उनमें क्या क्या शामिल है उन्हें भी हम जान लेते हैं। उन स्तंभों में शामिल किया जाता है भागीदारी को, कानून के शासन को, आम सहमति को, पारदर्शिता को, जवाबदेहिता को, अनुक्रियाशीलता को, न्याय संगत तथा समावेशिता को तथा प्रभावशीलता और दक्षता को। यानी कि इन 8 स्तंभों को अगर शासन में शामिल कर लिया जाए, जिनमें से 3 काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं, एक है पारदर्शिता, एक है आम जन की भागीदारी और एक होता है अनुक्रियाशीलता। यानी कि सभी 8 स्तंभों को अगर सही मायने में शासन में शामिल कर दिया जाए तो वही कहलाता है सुशासन। वैसे तो सुशासन की अवधारणा केवल और केवल कई सारे व्यक्तियों के द्वारा कहा जाता है कि यह केवल और केवल काल्पनिक अवधारणा है, लेकिन ऐसा नहीं है। धरातल पर भी यह अवधारणा लागू हो सकती है और भारत सरकार ने भी सुशासन को लागू करने के लिए कई सारे सार्थक प्रयास किए हैं, जिनमें से ई गवर्नेंस से लेकर के लोकपाल एवं लोकायुक्त की स्थापना तक के सभी प्रयास शामिल हैं। नागरिक घोषणा पत्र की बात हो या भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम हो, ये सारे प्रयास जो हैं वो सुशासन की ओर हमें लेकर के जाते हैं। चूँकि इस समय पर भी सुशासन के संदर्भ में कई सारी व्यवधान भारत में देखे जा सकते हैं। भारत की विविधता भी चुनौतियां हैं। भारत में पाई जाने वाली विविधताओं के अलावा भी अगर हम देखें तो इस समय अशिक्षा भी एक चुनौती बनी हुई है। चूँकि बाधाएं तो अनेक हैं, लेकिन हम सब मिलकर, हम सब डटकर उसका सामना अवश्य करेंगे, क्योंकि परम श्रद्धेय atal bihari vajpayee ही के वक्तव्य हैं जो लगातार हमें प्रेरणा देते हैं। Atal bihari vajpayee ने कहा था कि न हार में न जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ जो भी मिला ये भी सही वो भी सही। लगातार वे ये पंक्तियां संसद के पटल पर गुनगुनाते रहते थे। तो क्या हार में क्या जीत में, हम भी लगातार प्रयास करेंगे तो निश्चित ही, और आप जानते हैं हम अगर अपने हिस्से का काम बहुत अच्छे से करते रहेंगे, सभी लोग अगर अपना अपना काम करेंगे तो यह देश निश्चित ही एक दिन सुशासन को प्राप्त कर लेगा और देश में सही मायने में राम राज्य की स्थापना हो सकेगी। मुझे लगता है कि यह वीडियो आपके लिए निश्चित ही, आप लोगों के लिए, आपकी जानकारी के लिए निश्चित ही महत्वपूर्ण रहा होगा। और अगर आप उत्कर्ष के साथ जुड़ करके तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं, कल यानी कि 26 दिसंबर से हम यहाँ पर एक बैच लॉन्च कर रहे हैं जो वर्ष 2024 की मुख्य परीक्षा को, याद रखिए वर्ष 2024 जिसका भी प्रीलिम्स भी नहीं हुआ है, उसकी मुख्य परीक्षा की तैयारी अभी से ही, यानी वर्ष 2024 के प्री के लिए, साथ ही साथ वर्ष 2024 के मेंस के लिए हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में पृथक पृथक बैच लॉन्च किए जा रहे हैं 26 दिसंबर से, यानी कल ही के दिन से। और सबसे महत्वपूर्ण बात उन विद्यार्थियों के लिए जो वर्ष 2023 का मेंस लिखने की तैयारी में है, तो उनकी मुख्य परीक्षा की तैयारी शुरू करवाई जाएगी 3 जनवरी से। एक बहुत बड़ी प्लानिंग है, बहुत अच्छी प्लानिंग है। और आप जब आएंगे तो रिवीजन विद आंसर राइटिंग के साथ साथ में आपको ऐसे टॉपिक पहले पढ़ा दिए जाएंगे जो आपने प्रारंभिक परीक्षा में नहीं पढ़े हैं। उत्कर्ष आइए, साथ मिलकर के तैयारी करते हैं, शासन के अंग बनते हैं और देश में सुशासन लाने में हम सब मिलकर भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।